तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu Qawaid यानी कि Urdu grammar का एक छोटा सा और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं। है ये टॉपिक छोटा सा, ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं है समझना, आसानी से समझ में आ जाएगा, लेकिन हाँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के एग्ज़ाम में, चाहे टेंथ क्लास हो या फिर ट्वेल्थ क्लास हो, आप लोगों के एग्ज़ाम में हर साल क्वेश्चन इस टॉपिक से देखने को मिलता है। ठीक है, इसीलिए इस टॉपिक को ध्यान से समझिए और इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन अगर आप लोग के एग्जाम में पूछेगा तो उसको छोड़कर नहीं आइएगा, हंड्रेड परसेंट करेक्ट बनाकर आइएगा। ठीक है, अंत तक बिना स्किप के वीडियो को देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा। उस टॉपिक का नाम है Mutradif lafz। जी हाँ, Mutradif से ऐसा हो ही नहीं सकता है कि क्वेश्चन आप लोग के एग्ज़ाम में ना पूछे, हर साल पूछा जाता है। तो समझिए कि Mutradif किसे कहते हैं, Mutradif lafz आखिर है क्या। देखिए, Mutradif lafz को इंग्लिश में अगर बात करें तो इंग्लिश में कहा जाता है synonym. The word that has the same meaning of another word is called synonym. आप लोग पढ़े होंगे बचपन में, यानी कि वैसा वर्ड, वैसा शब्द जो किसी दूसरे शब्द के बिल्कुल समान हो, यानी कि समान अर्थ रखने वाला शब्द, एक समान अर्थ रखने वाला शब्द को, वर्ड को कहा जाता है Synonyms. Mutradif को हिंदी में कहा जाता है पर्यायवाची शब्द। क्या कहते हैं? पर्यायवाची शब्द, यानी कि एक समान अर्थ रखने वाला शब्द। ठीक है, थोड़ा और मैं ऊपर लिख देती हूँ। पर्यायवाची शब्द का मतलब क्या? एक समान अर्थ रखने वाला शब्द, मतलब दोनों एक ऐसा शब्द जो कि बिल्कुल एक जैसा अर्थ रखता हो दूसरे शब्द के, उस तरह के शब्द, उस तरह के वर्ड को कहते हैं पर्यायवाची शब्द। बस उसी को उर्दू में क्या कहते हैं? Mutradif lafz। बस लैंग्वेज चेंज है लेकिन बात एक ही कहा गया है। अगर एक वर्ड ऐसा है जो दूसरे वर्ड, दूसरे शब्द के बिल्कुल एक जैसा अर्थ मानी रख रहा है, तो उस लफ्ज़ को कहा जाएगा क्या? Mutradif lafz। और उसी को इंग्लिश में कहते हैं Synonym और हिंदी में कहा जाता है पर्यायवाची शब्द। मतलब लैंग्वेज अलग अलग है, बात एक ही है। एक समान अर्थ रखने वाले लफ्ज़ को, शब्द को पर्यायवाची शब्द, Synonym या फिर Mutradif lafz कहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल लेकर समझते हैं, दर्द, दर्द बोलिए, तकलीफ़ बोलिए, या फिर रंज बोलिए, या फिर जहमत बोलिए, या फिर दुख बोलिए, बात एक ही है लेकिन लफ्ज़ अलग अलग हैं। ये जितने भी लफ्ज़ हैं, इन ये सभी लफ्ज़ अलग अलग है लेकिन अर्थ एक रह एक है, यानी कि एक समान अर्थ रखने वाले ये लफ्ज़ हैं। तो इन सभी लफ्ज़ को क्या बोलेंगे? Mutradif lafz बोलेंगे, या फिर इंग्लिश में आप लोग Synonym बोलेंगे, हिंदी में बोलेंगे पर्यायवाची शब्द। तो एक समान अर्थ रखने वाले शब्द को क्या कहते हैं? Mutradif lafz। तो ये सभी क्या है? Mutradif lafz है। दर्द, तकलीफ़, रंज, जहमत, दुख, ये एक दूसरे के Mutradif lafz है। ठीक है, उसी तरह है उरूज़। उरूज़ का मतलब ऊंचाई और बुलंद का मतलब ऊंचाई, मतलब उरूज़ बोलिए फिर बुलंद बोलिए, बात एक ही है। मुफलिस या फिर गरीब, दोनों का मतलब एक ही होता है। पैदाइश बोलिए फिर विलादत बोलिए, बात एक ही है। ख्वाहिश बोलिए, तमन्ना बोलिए, आरजू बोलिए, बात एक ही है ना। आफ्ताब बोलिए या फिर सूरज बोलिए, बात एक ही है। इब्न या फिर बेटा, बिंत या फिर बेटी, बात एक ही है। इब्न का मतलब होता है बेटा, सन ऑफ। इब्न मरियम आप लोग सुने होंगे ना, यानी कि सन ऑफ मरियम, मरियम का बेटा। तो इब्न का मतलब होता है बेटा, इब्न बोलिए फिर बेटा बोलिए, बात एक ही है। उस तरह बिंत होता है, बिंत मतलब होता है बेटी, बिन्नते मुबारक मतलब मुबारक की लड़की, बेटी, ठीक है। तो बिंत का मतलब क्या, बेटी, बिंत बोलिए फिर बेटी बोलिए, बात एक ही है। उसी तरह एक और लफ्ज़ होता है अबू। अबू का मतलब होता है पिता, मतलब फादर ऑफ, फादर आप बोल सकते हैं अबुल कासिम, हाँ याद आ गया, अबुल कासिम यानी कि फादर ऑफ कासिम, कासिम के पिताजी। तो अबू का मतलब क्या, फादर। और बहुत सारे लोग अपने पिताजी को अब्बू ही बुलाते हैं, क्यों? क्योंकि अब्बू का मतलब होता है पिता, फादर ऑफ, ठीक है। तो अब्बू आजकल सबसे ज़्यादा लोग देखेंगे, मतलब जो लोग मुस्लिम रिलीजन से रिलेट करते हैं उन सभी लोग, मतलब ज़्यादातर वो अपने पिताजी को अब्बा ना कह के या फिर बाबा ना कह के या फिर पिताजी या फिर डैड या फिर पापा ना कह के अब्बू ही बुलाते हैं। क्यों? क्योंकि अब्बू का मतलब होता है पिताजी, फादर, ठीक है। तो इसीलिए अब्बू बोलिए फिर फादर बोलिए, बात एक ही है। तो फादर यानी कि अब्बू, उम्म या फिर बिन्नत, इब्न, ये सब क्या है, ये एक दूसरे के सिनोनिम यानी कि Mutradif lafz हैं। तो ये आप लोगों के एग्ज़ाम में यहाँ से क्वेश्चन किस तरह से आता है, क्वेश्चन पूछा जाता है, कोई भी एक लफ्ज़ उठा देगा, कोई भी एक लफ्ज़, मान लीजिए उरूज ले लिया और बोलेगा कि उरूज का Mutradif lafz दर्ज ज़ैल में से कौन है, और नीचे चार ऑप्शन देगा, तीन ऑप्शन तो गलत रहेगा, एक ऑप्शन में उरूज का Mutradif lafz बुलंद दे देगा, उसको आप लोगों को टिक करना रहेगा। अब ज़रूर नहीं कि यही क्वेश्चन पूछेगा, कोई भी एक लफ्ज़ उठा सकता है। अब बिहार बोर्ड के ऊपर है, कोई भी एक लफ्ज़ उठा लेगा और बोलेगा कि बताइए इस लफ्ज़ का Mutradif lafz क्या होगा, और आप लोग को बताना रहेगा। तो इसीलिए आप लोग ज़्यादातर कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा Mutradif lafz को देखें, मतलब वैसे लफ्ज़ को देखें, याद करें जो एक दूसरे के बिल्कुल समान हो, यानी कि समान अर्थ रखने वाले शब्द को पढ़ें। अगर आप लोग के पास बुक होगा तो याद कीजिए। वैसे इसका कोई ट्रिक नहीं है। हाँ, हम लोग मुज़क्कर और मुअन्नस में ट्रिक लगाकर याद कर लेते हैं कि कौन सा दिनों और महीनों के नाम को मुज़क्कर, लास्ट में छोटी ये रहेगा मुअन्नस वगैरह वगैरह। तो मुज़क्कर और मुअन्नस में हम लोग ट्रिक लगा सकते हैं, ट्रिक का यूज़ करके याद कर लेते हैं। लेकिन Mutradif lafz ये ऐसा लफ्ज़ है ना जो कि आपको याद ही करना होगा, इसमें कोई ट्रिक नहीं चलेगा। एक समान अर्थ रखने वाला शब्द को आप लोग को याद ही करना होगा। तो जितना ज़्यादा हो सके आप लोग किताब वगैरह पढ़िए, उसमें Mutradif lafz दिया रहेगा। अगर आप लोग के पास Urdu Qawaid का बुक है तो फिर आप Mutradif lafz को देखिए, या फिर इसी तरह अगर आप लोग पढ़ेंगे ना किताब को, कहानियों को, ऐसे वगैरह को उर्दू में लिखा हुआ, तो बहुत सारे ऐसे लफ्ज़ मिलेंगे जो कि एक दूसरे के मुतरादिफ़ होते हैं, ठीक है। और आप लोगों का जो टेंथ और ट्वेल्थ क्लास का बुक है उसमें भी बहुत सारा लफ्ज़ दिया गया है, ठीक है, तो वहाँ से आप लोग याद कर सकते हैं। तो चलिए कोई भी एक क्वेश्चन उठाकर पूछे आप लोग के एग्ज़ाम में, मतलब Mutradif lafz के से कोई भी क्वेश्चन अगर आप लोग के एग्ज़ाम में पूछता है तो केयरफुली आप लोग सही टिक करके आइएगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।